दोस्तों आज हम डिस्कस करने वाले हैं जो Identification टॉपिक है आपका forensic medicine के अंदर उसको। इससे पहले हम मेडिकल लॉ एथिक्स आपको ऑलरेडी आइडेंटी जो जनरल इंफॉर्मेशन है आपका forensic medicine के अंदर ऑलरेडी लास्ट टू वीडियोज़ के अंदर डिस्कस कर चुके हैं। तो इस वीडियो के अंदर हम क्या देखेंगे, जो Identification होता है उसमें कैसे कैसे आपको forensic medicine के अंदर कुछ टॉपिक होते हैं, उसको क्या होते हैं वो, और उनके अंदर इंपॉर्टेंट पॉइंट, वो जो आपका जो एग्ज़ाम होता है कॉलेज के अंदर प्रोफेशनल एग्ज़ाम, उसके अंदर तो हेल्पफुल होंगे ही, वाइवा के अंदर भी, साथ साथ आपका जो नीट पीजी है उसमें भी आपका नेक्स्ट एग्ज़ाम है उसके अंदर भी बहुत हेल्पफुल होगा। तो सबसे पहले बात आती है दोस्त Identification के अंदर को एक टर्म आती है कॉर्पस डेलिसिटी। ये क्या, ये क्या होता है, तो fact of any criminal offence, जो भी ऑफेंस है उसके फैक्ट हैं उनको बोलते हैं कॉर्पस डेलिसिटी। इसमें जो मेन पार्ट होता है इसके अंदर वो होता है establishment of identify of dead body. आपको कोई डेड बॉडी मिली, उसके जो फैक्ट हैं उनको एक साथ बोला कॉर्पस डेलिक्टी, और लेकिन इसका मेन पार्ट है Identification करना उस बॉडी को, ठीक है। तो Identification कैसे करेंगे, सबसे पहले रेस को आइडेंटिफाई करेंगे, कोई ये कौन से रेस का है। तो सबसे पहले उसका जो मेन इंडेक्स होता है उसको बोलते हैं सिफेलिक इंडेक्स। सिफेलिक इंडेक्स क्या होता है, जो मैक्सिमम आपका ब्रेथ जो विड्थ है, breadth of skull and maximum divide by maximum length of skull into hundred. Indian के अंदर सेवेंटी फाइव टू हंड्रेड मिलता है, जिसे हम मैस्टी सेफेलिक बोलते हैं। अदर इंडेक्स कौन सा हो सकता है, जो क्रूरल इंडेक्स है वो आपका अदर देन सेफेलिक इंडेक्स आता है रेस को डिफ्रेंशिएट करने के लिए। ये सेक्स हमने रेस डिफ्रेंशिएट कर लिया, हमें पता चल गया कि इंडियन है। उसके बाद आता है सेक्स डिफ्रेंशिएट करना, कि हमें पता होना चाहिए कि फीमेल है या मेल है। तो उसमें सबसे पहले जो इंडेक्स आता है वो आता है सियाटिक नोच इंडेक्स। ये बेस्ट क्राइटेरिया होता है पेल्विस फॉर सेक्स डिटेक्शन। इसके अलावा आप मेडुलरी इंडेक्स भी यूज़ कर सकते हो, और आपका मेडुलरी इंडेक्स आपका डिफ्रेंशिएट भी करता है ह्यूमन और एनिमल हेयर को, ठीक है। दो, दोनों आपको सेक्स को डिफ्रेंशिएट करने में हेल्पफुल होते हैं। इसके बाद हमें पता होना चाहिए कि ये तो नॉर्मल था हम आपका बोन से, लेकिन आपका जो न्यूक्लियर स्टेनिंग है ना उसको भी देख के हम सेक्स को डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। उसमें सबसे पहले आता है बार बॉडी, इसको हम सेक्स क्रोमेटिन बोलते हैं। इसमें हम बकल स्मीयर करते हैं। बकल स्मीयर मेल के अंदर फोर परसेंट ऑफ सेल के अंदर आपको पॉजिटिव मिलेगा और फीमेल के अंदर twenty to eighty percent of cell. इसके अंदर जो रिएक्शन होती है जिसको जिसे आइडेंटिफाई करते हैं वो होता है फ्यूलगन रिएक्शन। ये आपका बेस्ट स्टेनिंग टेक्निक होती है। इसके अंदर हम स्कीफ रिएजेंट यूज़ करते हैं। तो पहला एजेंट हुआ जो न्यूक्लियर स्टेनिंग से हम करते हैं बार बॉडी। सेकंड आता है डेविडसन स्मिथ बॉडी।
ये आपका मेल्स के अंदर एब्सेंट रहता है, न्यूट्रोफिल के अंदर प्रेजेंट रहता है, लाइक ड्रम स्टिक अपीयरेंस होती है। और आपका इसको वो, वो करने के लिए, डिक्लेयर करने के लिए मिनिमम सिक्स परसेंट होना ही चाहिए। तो ये होता है Davidson Smith body, second part. तीसरा आता है वाई क्रोमोसोम। वाई क्रोमोसोम आपका डिफ्रेंशिएट करने के लिए हम जो डाई यूज करते हैं वो होता है क्यूनाकरीन और क्यूनाकरीन डाई हाइड्रोक्लोराइड। इससे हम वाई क्रोमोसोम डिफ्रेंशिएट या आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो तीन थे न्यूक्लियर स्टेनिंग की वजह से, Barr body, Davidson Smith body and Y chromosome. इसके बाद आता है आपका जो इंटरसेक्स स्टेट होती है, उसके अंदर दो कंडीशन आती हैं। आपका गोनेडल एजेनेसिस, मतलब गोनेड बने ही नहीं है बिल्कुल, ठीक है। सेकंड आता है डिसजेनेसिस, उसके अंदर कौन सी कंडीशन आ सकती हैं, क्लाइनफिल्टर और टर्नर। इसमें हम कैसे डिफ्रेंशिएट करेंगे, इसका क्रोमोसोम होता है forty seven X X Y, ये होता है फोर्टी फाइव एक्स ओ। ये आपका सबसे कॉमन इसके अंदर जो हार्ट कार्डियोवास्कुलर डिफेक्ट मिलता है वो होता है बाइकप्सिड और एरोटिक वाल्व है, वो आपका मोस्ट कॉमन डिफेक्ट है एरोटिक डिफेक्ट, एरोटिक सिंड्रोम के अंदर, टर्नर सिंड्रोम के अंदर, ठीक है। ये आपको इंटरसेक्स स्टेट में आप पता कर सकते हो कि कौन सी कंडीशन है, ठीक है। सबसे पहले हमने रेस देखा, फिर सेक्स को डिफ्रेंशिएट किया दो टाइप से। यदि सेक्स बिल्कुल डिफ्रेंशिएट नहीं हो रहा तो वो इंटरसेक्स स्टेट भी हो सकता है, उसमें हम ऐसे देखेंगे। इसके बाद आता है सेक्स को आप न्यूक्लियर स्टेनिंग से हम डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, तो और भी अलग तरीके हैं जो हम जिससे सेक्स डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। वो होता है बोन्स। बोन्स के अंदर सबसे मोस्ट एक्यूरेट होता है पेल्विस, उसके बाद आपका फीमर, मैंडिबल, क्रेनियम, इनको भी हम यूज़ कर सकते हैं। लेकिन हमें पता होना चाहिए कि इनकी डिफ्रेंशिएटिंग फीचर। पेल्विस को हम मेन पता होना चाहिए, जो आपका सियाटिक है, ग्रेटर सियाटिक नोच, इसके अंदर फीमेल मेल के अंदर नैरोवर होती है, इसके अंदर वाइड होती है, और आपका deep and less than right angle, और ये आपका almost a right angle even more, ठीक है। आपको जो इसका राइट एंगल से लेस देन जो एंगल मिलेगा इसके अंदर वो होगा मेल, और इसमें यदि मोर देन मिलता है तो वो हो गया आपका फीमेल। और इसके अंदर sciatic great greater sciatic notch narrow मिलती है, इसके अंदर वाइड मिलती है। इससे हम डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। इसके अलावा फीमर और मैंडिबल क्रेनियम से भी ऐसे पॉइंट है, वो आपको इसके अंदर चिन स्क्वायर रहेगी, इसके अंदर राउंड रहेगी। जो नेक शाफ्ट एंगल है वो इसके अंदर मोर ऑब्ट्यूज रहेगा, इसके अंदर लेस ऑब्ट्यूज रहेगा। और फ्रंटल फ्राइटल एमिनेंस के अंदर लेस प्रोमिनेंट, इसके अंदर मोर प्रोमिनेंट। ये आपका मेल की बात कर रहे हैं, फीमेल की बात कर रहे हैं। इसके अलावा जो चिलोटिक लाइन है वो भी हम डिटर्मिनेशन ऑफ सेक्स है वो इसके अंदर आती है। कई बार राइट क्वेश्चन आता है चिलोटिक लाइन रिलेटेड टू, उसका हमें पता होना चाहिए डिटर्मिनेशन ऑफ सेक्स। इसके अलावा रेडियोलॉजिकल एग्जामिनेशन है वो आपके कौन से कौन से हम होते हैं सेक्स डिफ्रेंशिएट करने के लिए। नंबर वन आता है Rao and Pye classification, second आता है मैंडिबल कनाइन इंडेक्स, दोनों आपके रेडियोलॉजिकल एग्जामिनेशन होते हैं सेक्स डिफ्रेंशिएट करने के लिए। इसके अलावा जो आपका इंटरसेक्स स्टेट था, गोनाडल एजेनेसिस और डिसजेनेसिस, इसके अलावा दो स्टेट और हो सकती हैं। ट्रू हर्माफ्रोडाइट मतलब इसके अंदर बाइसेक्सुअल कंडीशन आती है, बोथ टेस्टिस और ओवरी दोनों प्रेजेंट होते हैं। लेकिन जो सूडो हर्माफ्रोडाइट है वो दो टाइप के हो सकते हैं, मेल और फीमेल सूडो हर्माफ्रोडाइट। मेल के अंदर टेस्टिस प्रेजेंट होंगे, ओनली टेस्टिस, लेकिन जो एक्सटर्नल जेनिटेलिया वो फीमेल के होंगे। लेकिन फीमेल के अंदर एक्सटर्नल जेनिटेलिया मेल के होंगे, दोनों इसके अंदर फीमेल के, इसके अंदर मेल के, नाम से पता चल रहा है, ड्यू टू एड्रेनल हाइपरप्लेसिया, ठीक है। लेकिन जो आपके ऑर्गन है वो आपके फीमेल के ही होंगे, इंटरनल ऑर्गन, लेकिन एक्स्ट्रा जेनिटेलिया मेल के होंगे, इसलिए तो सूडो बोला, सूडो हर्माफ्रोडाइटिज्म, ठीक है। तो ये बात की हमने इंटरसेक्स स्टेट की। इसके बाद आता है दोस्त आपका जो लास्ट इसके अंदर कुछ पॉइंट है जो Identification के बारे में, वो आता है आपका एज से रिलेटेड, कि एज को हम कैसे वो करेंगे, एज को हम कैसे कर सकते हैं। नंबर वन आता है आपका सेक्सुअल सेक्स सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक से हम एज पता कर सकते हैं, जिसे हम बोलते हैं टर्नर सेक्सुअल मेजोरिटी रेटिंग, जो आपका इसमें इसको आइडेंटिफाई करने में हेल्प करता है। सेकंड आता है टीथ को देख के। टीथ दो टाइप के, टेम्परेरी परमानेंट। जो टेम्परेरी है वो आपके सबसे पहले जो टीथ होता है वो होता है lower central incisor six to eight month के अंदर, लेकिन जो आपका लोअर लेटरल इंसीजर है वो आपका टेन टू ट्वेल्व मंथ में होता है। लेकिन आपको याद रखना मेनली पहला कब होता है। उसके बाद परमानेंट टीथ कैसे हम वो करेंगे calculate, age minus six into four, और जो सेकंड मोलर होता है वो आपका फोर बारह से चौदह साल के टाइम पे निकलता है। थर्ड मोलर आपका seventeen to twenty five year पे निकलता है, ठीक है। ये टीथ से हम एज पता कर सकते हैं। उसके अलावा जो डेंटल फार्मूले होते हैं उनके नाम पता होना चाहिए बस आपको। एक होता है F D I for permanent temporary teeth, उसके बाद modified F D I, Palmer notation and universal system, चारों आपके डेंटल फार्मूला होते हैं। डेंटल जो टीथ है उनके नंबर है उसको उसको करने के लिए। उसके बाद आता है आपका different different method of age estimation. इसके अलावा इनके नाम कई बार डाटा आ जाते हैं क्वेश्चन के अंदर कि कौन सा मेथड कहाँ पर यूज़ होता है। जो आपका डेंटल टिश्यू के ऊपर डिपेंड होता है उसको बोलते हैं गस्टेप्सन मेथड। आपका जो बॉयड मेथड होता है उसके अंदर इंक्रीमेंटल लाइन होती है उनको देखते हैं। और इसके अलावा आपको इनको जानने की जरूरत नहीं है, दो मेथड के नाम को नाम गस्टेप्सन और बॉयड मेथड आपको पता होना चाहिए। इसके अलावा आपका डेक्टाइलोग्राफी आता है Identification के अंदर, जिसे हम फिंगरप्रिंट सिस्टम बोलते हैं। इसके अंदर जो लूप्स हैं वो मोस्ट कॉमन टाइप होता है सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट, और आपका twenty five to thirty five percent जो पैटर्न होता है फिंगरप्रिंट का वो आता है। Condition effect alter altering fingerprint, वो डायरेक्ट क्वेश्चन आता है, लेप्रोसी इस एग्जाम इसका आंसर है, जो आपका लेप्रोसी के अंदर फिंगरप्रिंट अल्टर हो जाते हैं। पोडोग्राम बोलते हैं स्टडी ऑफ फुटप्रिंट, पोडोस्कोपी बोलते हैं जो आपका लोकार्ड मेथड है, ये क्या होता है, जो पोर्स होता है फिंगर और हैंड्स को, उससे डिफ्रेंशिएट करता है, उससे आइडेंटिफाई करता है। टैटू मार्क्स, कॉर्नियल टैटू आपके गोल्डन क्लोराइड नॉर्मली यूज़ किया जाता है। डेड बॉडी के अंदर जो रीजनल लिम्फ नोड की बायोप्सी हमें की करते हैं, जहाँ पर आपका जो टैटू का स्टेन है वो अपने को नॉर्मली मिलता है। और लेजर्स हम यूज़ करते हैं रिमूव करने के लिए। तीन पॉइंट और आपका टैटू में आप कम से कम पता होना चाहिए। इसके बाद जो लास्ट दो बच गया वो आता है ओसिफिकेशन। ओसिफिकेशन में क्या होता है, कई बार एक्सरे दिया जाता है और हमसे पूछा जाता है कि ये किसका कितनी एज है। तो फर्स्ट ओसिफिकेशन सेंटर आता है आपका सॉफ्ट सॉफ्ट ऑफ क्लेविकल में फोर और फोर टू फिफ्थ वीक के अंदर। लास्ट आता है एटीन टू नाइनटीन ईयर के अंदर, किसके अंदर, कहाँ पर, लोअर एंड ऑफ क्लेविकल। ये सॉफ्ट ऑफ क्लेविकल, ये पहला, last lower end of clavicle, दोनों ही आपके क्लेविकल एग्जाम्पल हैं। सुचरल क्लोजर ऑफ स्कल, इसको हम कैसे पता करेंगे, जो लेटरल व्यू, व्यू है एक्सरे का, वो इससे हम यूज़ करते हैं इसके क्लोजर को देखने के लिए। इसके बाद आता आपका ossification centre fuse about one year earlier in female than male. Female के अंदर एक साल पहले होता है, फीमेल के अंदर ज़्यादा बाद में होता है। रिस्ट ज्वाइंट में कैपिटेट आपका सबसे पहले अपीयर होता है टू टू थ्री मंथ, पिसीफॉर्म सबसे बाद, बाद में होता है इलेवन ईयर। उसके बाद आपका जो ग्रिलिच एंड पाइलो मेथड होता है वो क्या होता है, हाइट और वेट है ना चाइल्ड का, उसके लिए होता है। और आपका मेडिकल जो इम्प्लीकेशन है वेरियस एज वो भी पता होना चाहिए। और लास्ट आता है stature, height maximum in morning, आपका स्टेचर में आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। तो ये जो पॉइंट है दोस्त वो है आपके जो Identification रिलेटेड आपके इंपॉर्टेंट पॉइंट वाइवा के लिए भी, आपका प्रोफेशनल एग्जाम उसके लिए भी, क्योंकि आपको कुछ पॉइंट पता होने चाहिए, आप उसको खुद को लिखना होगा यदि प्रोफेशनल एग्जाम के अंदर आप पास करना चाहते हो उसको बढ़ा चढ़ा कर डायग्राम बना के। लेकिन न्यू नीट पीजी के लिए नेक्स्ट एग्जाम आने वाला नेक्स्ट वो है एग्ज़ाम, उसके लिए आपका इन पॉइंटों को काफ़ी है, इनको रिवाइज करना, आप बार बार रिवाइज करना, और इससे बाद आप इससे रिलेटेड एम सी क्यू सोल्व करोगे ना तो आपके मोर देन नाइन्टी परसेंट कहीं से भी आप सोल्व करो आपके सोल्व हो जाएंगे। होप कि इस वीडियो से आपको काफ़ी फ़ायदा हुआ होगा। यदि ऐसा है तो आप चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। और मिलते हो नेक्स्ट वीडियो के अंदर, हम करेंगे नया टॉपिक एफ एस एम के अंदर ही। तो तब तक बाय।